जय हिंद साथियों, एक बार फिर स्वागत है बेस्ट एग्जाम के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों SSC GD कांस्टेबल रिक्रूटमेंट 2023-24 को लेकर काफी ज्यादा अभ्यर्थी परेशान हो रहे हैं। जब से सीआरपीएफ की ऑफिशियल साइट पे नोटिस आया है और पिछली भर्ती के जो अभ्यर्थी जो रिटर्न क्वालिफाई हो चुके थे लेकिन उन्हें फिजिकल के लिए नहीं बुलाया गया था, तो ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट है जिनकी फिर से फिजिकल की लिस्टें यहाँ पर जारी हुई है, जबकि उनका फाइनली रिजल्ट भी आ चुका है, फाइनली ज्वाइनिंग भी हो चुकी है, लेकिन फिर से धीरे धीरे उनका फिजिकल करवाया जा रहा है। तो ऐसे में काफी ज्यादा बच्चे परेशान है कि क्या सर नई वैकेंसी नहीं आएगी, क्या पिछली वैकेंसी में जो कैंडिडेट रिटर्न क्वालिफाई नहीं कर पाए थे हाई कट ऑफ जाने की वजह से, क्या उन्हीं कैंडिडेटों को फिर से फिजिकल के लिए बुला के क्या उन्हीं बच्चों का सिलेक्शन यहां पर सीआरपीएफ में या बीएसएफ में, एसएसबी में, आईटीबीपी में जो अलग अलग पोस्टों पर आपका SSC GD के थ्रू रिक्रूटमेंट निकलता है, क्या उनमें सिलेक्शन होगा? नई वैकेंसी आएगी तो कब आएगी और कितने पदों पर होगी? क्या जो एसएससी की तरफ से जो कैलेंडर जारी किया गया है उसी समय पर वैकेंसी आ पाएगी या नहीं आ पाएगी? तो बिल्कुल मैं सबसे पहले आप लोगों को बताता हूं, जैसा कि यहां पर आप देख रहे होंगे मैं एसएससी की ऑफिशियल साइट पे है और यहां पर एक नोटिस आप देख रहे होंगे जो कि ऑफिशियली नोटिस है और ये सीआरपीएफ की ऑफिशियली साइट पर भी आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले इस नोटिस की मैं सच्चाई आप लोगों को बता देता हूं। यहां पर आप देख सकते हैं ये ऑफिशियली नोटिस है और इस नोटिस में जो चीजें लिखी गई है वो मैं आप लोगों को बिल्कुल क्लियर कर देता हूं। यहां पर आप देख सकते हैं नोटिस में क्या क्या चीजें लिखी गई है। नोटिस यहां पर देख सकते हैं सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स है, क्योंकि आप सभी को पता है एसएससी केवल और केवल रिजल्ट जारी करती है। रिजल्ट के बाद में जितना भी प्रोसेस होता है, चाहे वो पीटी पीएसटी का होता है, मेडिकल का होता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का होता है, सारा का सारा जो प्रोसेस है वो नोडल एजेंसी जो आपकी सीआरपीएफ है वही कंडक्ट करवाती है और सभी के फिजिकल मेडिकल सारे के सारे जो एडमिट कार्ड होते हैं वो सारे के सारे सीआरपीएफ की ही ऑफिशियल साइट पर देखने को मिलते हैं, क्योंकि ये एक नोडल एजेंसी है और रिक्रूटमेंट का पूरा का पूरा आगे का प्रोसेस है वो सीआरपीएफ भी कंप्लीट करवाती है। अब यहां पर इस रिक्रूटमेंट के बारे में बात करें तो लिखा हुआ है इस नोटिस के बारे में कि the PST PT event constable GD exam 2022 in caps SSF rifleman Assam rifle remaining 1701 1701 candidate ऐसा है जिनको फिर से फिजिकल के लिए बुलाया गया है। मेरिट लिस्ट हो चुकी है जारी, लेकिन फिर से उनको फिजिकल के लिए बुलाया गया है क्योंकि वैकेंसी खाली पड़ी है। आपने देखा होगा काफी बच्चों के जब रिजल्ट आया था उस समय भी कमेंट आ रहे थे कि सर वैकेंसी खाली पड़ी है तो इन वैकेंसी को क्यों नहीं भरा गया है। तो बिल्कुल मैं क्लियर कर देता हूं ये वैकेंसी कहां की थी और इनका जो फिजिकल की डेट दी गई है वो 1 नवंबर 2023 से इनका फिजिकल शुरू हो जाएगा। और यहां पर इन्होंने बताया है कि यहां पर 16 तारीख बाद में आप अपना एडमिट कार्ड भी है वो जारी कर सकते हैं, अपना एडमिट कार्ड भी डाउनलोड कर सकते हैं सीआरपीएफ की ऑफिशियल साइट पे। अब सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूं कि ये नोटिस है ये किस राज्यों के कैंडिडेटों के लिए है, क्या सभी राज्यों के कैंडिडेटों के लिए धीरे धीरे नोटिस आएगा या एक ही राज्य के लिए आएगा, तो मैं बिल्कुल आपको क्लियर कर देता हूं। यहां पर आप देख सकते हैं ये सीआरपीएफ की ऑफिशियल साइट है, बिल्कुल मैं आपको दिखा देता हूं, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल। और यहां पर देखो जितने भी इंपॉर्टेंट नोटिस आते हैं वो सारे यहीं पर मिलते हैं। और यहां पर आपको एक लाइन दिख रही होगी, बिल्कुल मैं जूम करके आपको दिखा देता हूं। पॉइंट नंबर तीन देखिएगा कि click here to download admit card PST PT constable GD exam 2022 of Manipur state, केवल और केवल मणिपुर वाले जो कैंडिडेट है उनका फिजिकल लिया जा रहा है। क्यों लिया जा रहा है? क्योंकि यहां पर दोस्तों बहुत सारे कैंडिडेट फिजिकल के लिए नहीं जा पाए थे, क्योंकि मणिपुर में क्या हुआ था, एक विद्रोह हुआ था, उसकी वजह से काफी जगहों पर जो फिजिकल वगैरह थे उन्हें पोस्टपोन्ड कर दिया गया था, जिसकी वजह से दोस्तों यहां पर नया जो एडमिट कार्ड है उनका जारी किया गया है। और ये 1700 के लगभग कैंडिडेट है टोटल, लगभग 1700 प्लस कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका फिर से यहां पर क्या करवाया जाएगा, फिर से पीटी पीएचटी होगा, फिर से इनका मेडिकल होगा, डीवी होगा और फाइनली सिलेक्शन यहां पर होने वाला है। इस भर्ती का जो ये वैकेंसी आप देख रहे हैं, फिर से जो कैंडिडेटों को बुलाया जा रहा है, नई वैकेंसी पर कुछ भी असर नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि ये वैकेंसी आप देख रहे हैं ये आपकी 2022 वाली वैकेंसी में ऐड होने वाली है, आपकी नई वाली वैकेंसी में ऐड नहीं होगी। तो आप में आपकी जो वैकेंसी आने वाली है वो जो बताई गई है, जिसमें आरटीआई के तहत अगर मैं बात करूं तो आरटीआई में यह बताया गया था एसएससी की तरफ से कि टोटल अलग अलग फोर्सेज वाइज जो हमारे पास में डाटा आया है, अलग अलग पैरामिलिट्री फोर्सेज ने जो डाटा भेजा है उसके अकॉर्डिंग चौरासी हजार वैकेंसी खाली पड़ी है। अब चौरासी हजार खाली पड़ी है, लेकिन इसमें से कितनी भर्ती होगी तो मैं क्लियर कर दूं, लगभग पचास हजार प्लस ही वैकेंसी देखने को मिल सकती है। हो सकता है ये पचपन हजार हो, हो सकता है ये साठ हजार हो, हो सकता है ये सत्तर हजार भी वैकेंसी आ जाए, क्योंकि चुनावी दौर चल रहा है, दो हजार चौबीस में चुनाव होना है और आप सभी को पता है जब जब चुनाव हुआ है तब तब हमेशा SSC GD का बड़ा रिक्रूटमेंट देखने को मिला है। तो आपका रिक्रूटमेंट पे कोई असर नहीं पड़ने वाला, आपका रिक्रूटमेंट है बिल्कुल प्रोसेस में चल रहा है, क्योंकि आप अभी भी आप कैलेंडर में डेट देखेंगे तो एसएससी की वही डेट बताई गई है और फरवरी में आपका एग्जाम होने वाला है। वैकेंसी काफी बड़ी होगी और मैं आप लोगों को बता दूं अभी बहुत सारे रिक्रूटमेंट आ रहे हैं, जैसे असम राइफल का ट्रेडमैन का आ रहा है, अभी बीएसएफ ट्रेडमैन का नया रिक्रूटमेंट आ रहा है। तो मैं आप सभी को बता दूं एक ही बैच से आप सभी ट्रेडमैन के और SSC GD की टारगेटेड आप तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि आप सभी को पता है ये बेस्ट एग्जाम का प्लेटफॉर्म स्पेशल फोर्सेज को लेकर टारगेटेड बैच आप लोगों के लेकर आता है। फिर से एक नया SSC GD 2023-24 को लेकर एक टारगेट बैच आप लोगों के सामने आ चुका है, ब्रह्मास्त्र बैच, जिसमें आपको बिल्कुल जीरो से लेकर हीरो तक पढ़ाया जाएगा, जिसमें ऑल सब्जेक्ट की लाइव क्लासेस चलेगी, जिनमें आपके मैथ है, रीजनिंग है, हिंदी है, जीके। और अच्छी बात यह है कि बिल्कुल जीरो से आपको पढ़ाया जाएगा, जिसमें लाइव के साथ में रिकॉर्डेड भी मिलेगी, टॉपिक वाइज पढ़ने के लिए पीडीएफ नोट्स मिलेगा, प्रैक्टिस के लिए टायर सीरीज मिलेगी, संडे टू संडे आपका लाइव टेस्ट लिया जाएगा, जिसमें आप अपनी रैंक देख पाएंगे कि all India all India rank कितनी आई है मेरी, किस राज्य में, जिस राज्य से आप बिलोंग करते हैं उस राज्य में आपकी कौन सी रैंक बनी है, वो सारी चीजें आप एप्लीकेशन पे देख सकते हैं और अपने स्कोर को और ज्यादा जंप करवा सकते हैं। दोस्तों पूरा का पूरा कोर्स है वो जो नौ सौ निन्यानवे रुपए मिल रहा था, अभी आप लोगों को स्पेशल नवरात्रा ऑफर दिया जा रहा है, मात्र बिल्कुल तीन सौ निन्यानवे रुपए में मिल रहा है साठ परसेंट की छूट के साथ में। बिल्कुल आज रात तक साठ परसेंट की छूट के साथ में मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपए में दिया जा रहा है। तो अभी जाके बेस्ट एग्जाम का एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि इसी बैच से आपकी असम राइफल की भी तैयारी होगी, इसी बैच से आपकी बीएसएफ की भी तैयारी होगी, इसी बैच से आपकी एसएस की भी एसएसबी की भी तैयारी होने वाली। तो एक ही बैच से आप सभी एग्जाम क्रैक कर सकते हैं, क्योंकि आप सभी को बताएं लगभग सभी में सेम सिलेबस आप लोगों का रहने वाला है। तो अभी जाके बेस्ट एग्जाम का एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, जिसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या प्ले स्टोर पे जाके भी आप बेस्ट एग्जाम सर्च कर सकते हैं। कोर्स के रिगार्डिंग अगर आपका कोई भी डाउट रहता है, बिल्कुल आप 24 आवर्स इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज या कॉल कर सकते हैं, हमारी टेक्निकल टीम आपको 24 आवर्स सपोर्ट करती रहेगी। इसके अलावा दोस्तों आप कौन से राज्य से हो, बिल्कुल आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप हमें जरूर बताएं। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।